नमस्कार, मैं सबकीशिक्षा में आपका बेहद स्वागत करती हूं। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको प्रधानमंत्री आवास योजना के ऊपर संपूर्ण जानकारी देने जा रही हूं। इस योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा देश में झुग्गी झोपड़ी में, कच्चे मकानों में रहने वाले या फिर किराए के घर में रहने वाले लोगों को स्वयं का घर बनाने में सहायता करी जा रही है। इस योजना के चलते सरकार आपको बैंक से होम लोन की राशि के ऊपर लगने वाले इंटरेस्ट रेट में छूट दे रही है। इस योजना को भारत सरकार ने 2015 में शुरू किया था। इस योजना को क्षेत्र के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। पहला, प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना, जिसके अंतर्गत शहरी क्षेत्र के परिवारों को उनका स्वयं का घर बनवाने में सहायता करी जा रही है, और दूसरा है प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना, जिसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों के परिवारों को उनका स्वयं का घर बनवाने में सहायता करी जा रही है। और ग्रामीण क्षेत्रों में अमूमन तौर पर लोगों के घरों में शौचालय की सुविधा नहीं होती है। इसी वजह से इस योजना के तहत सरकार ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को बारह हजार रुपये उनके जन धन खाते में देगी, ताकि वे स्वच्छ और पक्के शौचालय का निर्माण करवा सकें और शौचालय ना होने की वजह से हो रही परेशानियों और बीमारियों से मुक्ति पा सकें। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपको इस योजना के तहत जो होम लोन दिया जाएगा वह आपको ज़्यादा से ज़्यादा 20 सालों के अंतर्गत चुकाना है, यानी कि 20 सालों में आपको वो होम लोन वापस करना है। अब मैं बताना चाहूँगी कि कौन-कौन लोग इस योजना के अंतर्गत लाभ उठा सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो इस योजना में 21 वर्ष से 55 वर्ष तक की उम्र के लोग आवेदन कर सकते हैं। इस योजना का लाभ उठाने के लिए लाभार्थी का बैंक अकाउंट होना बेहद अनिवार्य है और उनके बैंक अकाउंट का आधार कार्ड से लिंक होना भी बहुत ही आवश्यक है। इस योजना में आवेदन करने के लिए लाभार्थी के पास उनका इनकम सर्टिफिकेट होना भी ज़रूरी है और इस योजना के अंतर्गत घर के कागजात महिला के नाम से बनते हैं या फिर पति पत्नी दोनों अपना नाम भी इसमें डलवा सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस योजना के तहत वार्षिक आय के आधार पर चार भागों में लोगों को विभाजित किया गया है। पहले ग्रुप में है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लोग।
इस कैटेगरी में जो लोग तीन लाख रुपए तक की वार्षिक आय कमाते हैं वे इस कैटेगरी का हिस्सा हैं और उन लोगों को छः पॉइंट छः दशमलव पाँच प्रतिशत जो है सब्सिडी मिलती है लोन के ऊपर। जी हाँ, इन्हें छः लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है इस योजना के तहत और उस लोन के इंटरेस्ट रेट पर छः दशमलव पाँच प्रतिशत की सब्सिडी मिलती है। जैसे कि अगर हम बात करें तो अभी फ़िलहाल जो है वो छः दशमलव नौ प्रतिशत का जो है इंटरेस्ट रेट चल रहा है होम लोन्स के ऊपर। तो अगर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को छः दशमलव पाँच प्रतिशत का सब्सिडी रेट मिल जाएगा तो उन्हें बहुत ही कम जो है इंटरेस्ट रेट के ऊपर लोन वापस करना है, ना के बराबर ही इंटरेस्ट रेट उन्हें देना है। उनका घर जो है वो तीस स्क्वायर मीटर का बनता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट ग्रुप की तरफ, वो है एल आई जी यानी कि लो इनकम ग्रुप। इस ग्रुप के अंदर तीन लाख से छः लाख रुपए तक के वार्षिक आय कमाने वाले लोग आते हैं। इन लोगों को छः लाख रुपए तक का लोन मिलता है और छः दशमलव पाँच प्रतिशत की सब्सिडी रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, जबकि इनके घर का मीटर है साठ स्क्वायर मीटर। तीसरा ग्रुप है एम आई जी वन यानी कि मिडिल इनकम ग्रुप वन। इसके अंतर्गत छः लाख से बारह लाख रुपए तक की वार्षिक आय के लोग आते हैं और यह लोग नौ लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं, होम लोन ले सकते हैं और उन्हें चार प्रतिशत का जो है सब्सिडाइज्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। यानी कि अगर छः दशमलव नौ प्रतिशत जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी चल रहा है और चार दशमलव चार प्रतिशत जो है वो इनका सब्सिडाइज रेट हो गया है, तो इन्हें केवल दो पॉइंट दो दशमलव नौ प्रतिशत ही देना पड़ेगा और इनका घर होता है एक सौ साठ स्क्वायर मीटर का। चौथा ग्रुप है एम आई जी टू यानी कि मिडिल इनकम ग्रुप टू। इसके अंतर्गत जो लोग बारह लाख रुपए से अट्ठारह लाख रुपए वार्षिक आय के तौर पर कमाते हैं वे लोग आते हैं और इन लोगों को बारह लाख रुपए तक का होम लोन मिल सकता है तीन प्रतिशत सब्सिडाइज्ड इंटरेस्ट रेट के ऊपर और इनका घर का जो स्क्वायर मीटर है वो है दो सौ स्क्वायर मीटर। तो यानी कि इस योजना के अंतर्गत जो लोग अट्ठारह लाख रुपए तक कमाते हैं वे आवेदन कर सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि तीन तरीकों से इस योजना के अंतर्गत आवेदन किया जा सकता है। पहला तरीका है कि अगर आपकी मासिक आय पचास हज़ार रुपये है या उससे अधिक है तो आप सीधा बैंक में जाकर भी इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं।
आप मुख्य तौर पर इन बैंकों में जा सकते हैं: Bank of Baroda, HDFC bank, ICICI bank, State Bank of India, Axis bank, IDFC First bank, IDBI bank, Punjab National bank या फिर कैनरा बैंक। आपको सात से आठ वर्किंग डेज के अंतर्गत लोन प्राप्त होने की संभावना है। और दूसरा तरीका है कि आप चाहें तो अपने नज़दीकी सीएससी ऑफिस में जाकर भी आवेदन कर सकते हैं। आपको मामूली पच्चीस रुपए की फ़ीस जो है वो भरनी पड़ेगी सीएससी ऑफिस में जाकर आवेदन करने के लिए। तीसरा तरीका है घर बैठे ऑनलाइन आवेदन करने का। जी हाँ, तो आपको गूगल पर जाना होगा और टाइप करना होगा W W W dot P M A Y M I S dot G O V dot in. जब आप ऐसा टाइप करेंगे तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे, जो कि कुछ इस प्रकार दिखती है। यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है सिटीजन असेसमेंट, देखिए सर्च बेनिफिशियरी के बराबर में यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन पर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आप एक ऐसी साइट पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। आप पहले आधार पर क्लिक करिए, आधार या वर्चुअल आईडी, आप आधार पर क्लिक करेंगे और फिर आपको अपना आधार नंबर लिखना होगा यहाँ पर, और फिर आपको अपना नाम लिखना होगा जिस प्रकार, जिस स्पेलिंग से आपके आधार कार्ड पर आपका नाम लिखा हुआ है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर नीचे क्लिक करना है और फिर चेक पर क्लिक कर देना है। अब आपको उसके बाद ऐसी स्क्रीन दिखने लग जाएगी। इसमें आपको अपने राज्य का नाम सिलेक्ट करना है। इतने सारे यहाँ पर राज्य दे रखे हैं, आप इसमें से अपने स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेंगे। फिर उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करना है, अपनी सिटी का नाम सिलेक्ट करना है। आपको यहाँ पर अपने राज्य के हिसाब से अपनी सिटी का नाम देखने को मिल जाएगा, आप उसमें से अपनी सिटी सिलेक्ट कर सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट का नाम अब अपने आप आ गया है। Are you from planning area और डेवलपमेंट एरिया, ये आपको नो ही रहने देना है। फिर आपको जो है अपना name of the head of the family, परिवार के मुखिया का नाम लिखना है, उनका जेंडर लिखना है, आपको अपने पिता का नाम लिखना होगा, आपको उनकी एज लिखनी होगी, उनकी उम्र लिखनी होगी, जो आपके मुखिया की उम्र है इक्कीस से पचपन वर्ष के बीच में होनी चाहिए। आपको फिर अपना एड्रेस देना होगा कि इस वक्त आप जो है वो कहाँ पर रह रहे हैं, आपका हाउस नंबर या फ्लैट नंबर जो भी है, और फिर आपका <clears throat> जो है नेम ऑफ द स्ट्रीट, गली का क्या नाम है या आपके एरिया का क्या नाम है, ये आपको लिखना होगा। पिन कोड वगैरह डालना होगा, अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। और फिर आप साइड में देखेंगे ऊपर एक बॉक्स है सेम एज प्रेजेंट एड्रेस, तो ये आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा अगर आपके दोनों एड्रेस जो है वो सेम ही हैं। अगर ऐसा है तो आप जो है ऊपर वाले बॉक्स पर क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेटस डालना है कि आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं या सिंगल है, या फिर क्या आपका स्थिति है। और फिर उसके बाद आपका देखेंगे आपका आधार नंबर अपने आप लिखा आ रहा होगा, क्योंकि इससे पहले आपने वो काम किया हुआ है। आपको अपनी अदर आईडीज टाइप, जो आपने यहाँ पर देखा होगा अदर आईडी टाइप लिखा है, इस उस पर क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना होगा passport, PAN card, voter ID card. मैंने यहाँ पे पैन कार्ड सिलेक्ट करा है, आप कोई और भी सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आपके पास आपका पैन कार्ड नहीं है तो। अब आपको अपने परिवार के सारे सदस्यों का यहाँ पर नाम भरना होगा। जी हाँ, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सीरियल नंबर है, नाम डालते जाएंगे आप, उनके साथ आपका क्या रिश्ता है ये आप डालेंगे। आपकी पत्नी है, पति है, बेटा बेटी है, माँ बाप क्या है, भाई बहन। और फिर आप जेंडर देखेंगे, उनका क्या जेंडर है, उनकी क्या आयु है, उनका आधार कार्ड का नंबर डालेंगे और उनकी दूसरी आईडी का टाइप भी यहाँ पर आप डालेंगे। आप नीचे देखेंगे वहाँ पर अदर आईडी टाइप लिखा है। और फिर आपका ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करके आप और अपने परिवार वालों के नाम भी जो है वो डाल सकते हैं। उसके बाद वेदर पर्सन विद डिसेबिलिटी, अगर कोई डिसेबिलिटी है तो हाँ, नहीं है तो नो। फिर आपको अपनी ओनरशिप डिटेल्स डालनी है कि आपकी एग्जिस्टिंग हाउस, जिस घर में आप वर्तमान समय में रह रहे हैं उसमें आपका मतलब ये आपका खुद का घर है, किराए का घर है या क्या वो है, आपका ऑक्यूपेशन क्या है, आप क्या काम करते हैं और आपकी सैलरी क्या है, ये सब आपको लिखना होगा। ऑक्यूपेशन में यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दे रखे हैं, अगर आप इनमें से कोई भी काम करते हैं तो आप उस ऑप्शन पर कलेक्ट कर ली सिलेक्ट कर लीजिएगा। और फिर आप जो है अपनी मंथली सैलरी डालेंगे, कैप्चा डालेंगे, जो ये यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर एक कैप्चा शो हो रखा होगा, ये येलो बॉक्स में जैसे मेरे स्क्रीन पर शो हो रखा है। और आप ऊपर जो है यहाँ पर टिक भी करेंगे that I am aware that my claims regarding any inclusion और exclusion shall remain with state government. फिर आप अपना सेव पर क्लिक कर देंगे। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस योजना के अंतर्गत कौन-कौन लोग आवेदन नहीं कर सकते हैं। जी हाँ, तो सबसे पहली बात तो अगर किसी परिवार के पास कोई पहले से ही पक्का मकान है तो वे इस योजना में आवेदन नहीं कर सकते हैं। अगर किसी परिवार ने कभी पहले किसी भी सरकारी Aawas Yojana का लाभ उठाया है तो वे भी इस योजना के अंतर्गत आवेदन नहीं कर सकते हैं। और अगर परिवार का कोई सदस्य सरकारी विभाग में कार्यरत है तो वे भी इस योजना में आवेदन नहीं कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप किसी ऐसे इंसान को जानते हैं जिनके पास अपना घर नहीं है तो ये वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करें। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। सबकी शिक्षा को सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी का निशान भी ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।